मेरे प्यारे देश के प्यारे देश बासियों, आज जब मैं आप से मुखातिफ हो रहा हूं, तो बहुत बिचले तूँ, महन में गहरी पीड़ा है, कोरोना की महामाई ने समुझ दुनिया भी हिला कर रख दिया है, हमारे पहरे देश भार्ट में भी ये तेजी से फैल रहा है, अमरिका, इंगलेंड, इटली, फ्रांस, स्पेन, जैसे देशों में इसकाहत ताबू से बाहर हो रहा है, दुनिया में संक्रमित लोगों की संक्या लाखों में हो गई है, इससे मरने वालों की संक्या भी एक लाख के पार हो गई है, अभी तक इसा कोई भी असरदार उपचार सामने नहीं आया है, हालात को देखते हुए हमारे सरकान ने तीन मही तक लोगडॉन बढ़ा दिया है, लोगडॉन का ये दूसा चरंद पूरे देश के लिए, देश में एक एक नागरिक के लिए बहुत ही महत दूर ने, इस लॉक डाउन में हमें कोरोना को काबू करना ही होगा, तीन सपता के लोगडॉन ने हमारे सामने अनेक अठनाया पैदा की है, हमारे सामाजर्चेक जीमन रुग गया है, हमार आना जाना रूग क्या है उद्ध्योग वेपार बंद हो गए हैं लोग के सामने रोजी रोटी के संकट पैदा हुआ है कमजोर बारों पर भारी मार पर रही है लेकिन मनुश्य का जीवन इन सबसे बढ़ा है जान है तो जान है जब जीवन रहेगा तब ही सारे की अकल आप चलेंगे इसलिए प हमें परशानियों को सहना पड़ेगा कटनाईयों को सामना करना पड़ेगा जिन्दी की बचाने के लिए इन कटनाईयों को सहना ही एक मात उपाय है हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है ये भी कहा जा रहा है कि अगल लाग डाउं लागों नहीं करते तो हमारे यह हाल कुर्ण मनुष्य जाती के लड़ाई है मनुष्य जाती के हर सदस्र के लड़ाई है हमारी और आपकी लड़ाई है इस लगए में हर वेक्ति सिपाही है हर वेक्ति कोई ना कोई जिम्यदारी है हर वेक्ति कोई ना कोई भूमिका है अगर हम सब यह मान लेंगे कि जो कुछ करन को करना है अस्पतला और डॉक्टरों को करना है पुलीस और प्रशाशन को करना है तो यकिन मानिये कि हम करोना की भृद्द लड़ाय हार जाएंगे अगर हमें कोरोना को हराना है था हमें भी स्वेट को एक सिपाही मानना होगा हम जहां भी जैसे हैं वह अपनी भूमी का सफदारी है यह बेहुत कघिन द ौर है इनसान खत्रे में इनसानियत खत्रे में मैं सबीज अफिल करते हूं कि कोरोना के करना करने कि हों समझे आपके चाहे कोई भी धर्म, कोई भी संप्रताय हो, कोई भी मजह हो, सब को इनके ओपर उठने की ज़रुरत है। इस समय हम सब का मजह इनसानयत ही होना चाहिए। इनसानों बचाना होना चाहिए। लॉक्टर, नर्स, पुलीस प्रसाशन के लोग आगे रहकर कोरोना से लड़ रहे हैं। यह हमारे जीवन बचाने के लिए अपना जीवन दाओं पर लगा रहे हैं। इल्नोवर्स साथ दें, तानमन धन से साथ दें, हम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, लेकिन इमोशनल डिस्टेंसिंग ना होने दें। टेलीफोन, इंटरनेट के जरिये अपनों से संपल बनाया रखें। भावनाएं बहुत बड़ा संबल होती हैं। हम सारे देश भावनाथ मक्ति के साथ एक दूसर दें। और एक दूसर के दुह दर्ध को समझें। इसी में हम सब की सुरक्षा हैं और इसी में हम सब की भलाई है। जब हम कुर्णा को हरा देंगे, तो जिन्दें के नई ही शुरूवात करेंगे। सब मिल दूलकर एक दूसरा साथ देंगे, और पहले से भी मजबूत भारत कर निर्मान करेंगे. जय भारत, जय मानता, आप कहीं तरशे, सारा प्रणाम.